अधार कार्ड सबसे महतपून दस्तावेजों में से एक है जो हर भारत्य नागरिक के पास होना चाहिए अधार कार्ड बैंक खाता खुलवाने वहन पंजीकरन करवाने से लेकर होम लोन के लिए भी ज़रूरी होता है यही कारण है कि ओनलाइन और ओफलाइन दोनों तरह से आधार का एकसेस होना बहुत जरूरी है इसी बीच आधार कार्ड में कुछ बदलाव हुए हैं अगर आप भी आधार कार्ड में किसी तरह का बदलाव करने जा रहे हैं तो अब आपके पिता या पती के साथ कार्ड में रिस्ते की पहचान सामने नहीं आएगी। अब आधार कार्ड में पती या पिता का नाम अवश्य नहीं रह गया। दरशल आधार कार्ड में आपके नाम के नीचे जनमतिती दर्ज होती है। और उसके पीछे पिता का नाम और घर का पता होता है और शादी शुदा महिला का तो पती का नाम लिखा होता है और फिर पता दर्ज होता है। सामेनता सन ओफ के लिए S स्लैस ओफ और वाइफ ओफ के लिए W स्लैस ओफ का परियोग किया जाता है। लेकिन अब इन दोनों को हटा कर केर ओफ के लिए सी स्लैस ओफ का परियोग किया जाएगा वहीं UIDI के एक सीनियर ओफिसर के अनुसार 2018 में अधारकार्ड को लेकर सुप्रिंग कोट का एक फैसला आया था इसमें लोगों की प्राइवसी की बात कही गई थी अब इसी फैसले के बेस पर अधारकार में एप्लिकेट्स के रिस्तों की पहचान नहीं बताई जा रही है ये बदलाओ कब से लागू किये जाएंगे इसको लेकर UIDI ने कोई जानकारी नहीं दी है असल न्यूज वीरो रिपोर्ट